सम्हम जर्रंगतामी प्रॉब्लम में बोला हुआ है कि हमें जैसे एक स्टुडेंट है उसको अपने एक्जाम क्लियर करने है तो उसे यह बढ़ने के लिए कितना मिनिममम टाइम चाहिए होगा मतलब जैसे हमारे पास यह एफ आफ टी वाली सिंपली एक्वेशन गिवन है हमें यह बताना है कि इस इक्वेशन में जो टी की वैल्यू है ना वो कितनी मिनिममम से मिनिममम हो सकती है जिसमें कि वो सारी यह टी की वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी हो सकती है मतलब वो मैक्सिमम कितना आपने अंदर स्ट्रेस ले सकता है जिससे कि उसकी जो पढ़ाई है ना वो कंप्लीट जो गिवन है वो हमेशे ये देखो ये वाली जो कंडिशन है ये जो कंडिशन है ना F of T plus 1 is greater than K मतलब अगर हम उस T से एक भी value बढ़ी ले लेंगे ना T से एक भी increment करके हम answer निकालेंगे तो वो हमारी K से बढ़ी हो जाए हमें S C T की value चाहिए और K से बढ़ी मतलब हमारे पास स्ट्रेस है ना वो या तो इसे छोटा हो या तो इसके बराबर हो ठीक है तो के वही है हमारा maximum stress गिवन है हमें हमें ठीक है तो यह देखना इसमें हमें जो यह K की value है ना यह ध्यान देना यह 10 raise to power 18 तक दे रखी है समझे रो मतलब जो हमारी जो K की value है वो 10 raise to power 18 तक है है ना तो इसका भी आगे use अभी में बताऊँगा कि इसको ना हम limits में कैसे use कर सकते हैं सबसे पहले देखते हैं कि हमारे जो input है उसका क्या explanation है तो input में अगर हम ध्यान से देखें कि हमारे पास जैसे ABC यह गिवन है है ना टू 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 और 10 तो first test case में अगर हम ध्यान से देखें कि अगर हम T की value को 2 ले लेते हैं ना तो अगर हम एक minute जैसे इस पर आज सब्सक्राइब तो अभी देखना हमें जैसे इसमें दे रखा है यह चीज ठीक है और क्या दे रखा है एक minute 10 A, B, C, D और K ठीक है तो हमें इसमें इदर रखा है कि यह A है यह B है यह C है यह D है और यह क्या है K ठीक है यह 10 गिवन है इदर तो हमें क्या बोला हुआ है कि हमें जैसे यह चीज निकाल लिए है कि A, T, Q, plus B, T, square, plus C, D, ठीक है प्लस, T, और यह जो value होगी ना यह हमारी क्या होनी चाहिए यह हमेशा कम या फिर उसके बराबर होनी चाहिए यह K, ठीक है तो अगर हम इसको ध्यान से देखें तो यह सारी values 2 है इस case में यह सारी values 2 है ना तो 2 को अगर हम common ले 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 तो यह चीज बचेगी T, Q, plus T, square, plus T, ह है ना और प्लस, 1, ठीक है अब यह जो है ना यह छोटी होनी चाहिए हमेशा इस से तो अगर हम इसको calculate करें है ना तो अगर हम इसकी value को T, को 2 assume करके देखें तो T, को अगर हम 2 assume करके देखें तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 2 की power 4, plus 2 की power 3, plus 2 की power 2, ठीक है अब अगर हम इ 8, plus 4, plus 2, ठीक है तो यह कितना हो गया 6, यह कितना 14 और अगर हम इसको जहान से देखें तो यह तो बड़ा बन गया ना हमारा पास इस से 10 से, समझ रहो, तो हमें इसी की हमें मतलब वो value चाहिए जो कि इस से छोटी बने, तो अगर हम 2 नहीं बना सकते तो हम इस से छोटी value ल यह बाद समझा है हम कैसे निकाल रहे हैं मतलब अब उच में, तो अभी देखना हमें बस यह ही calculate करना है कि हमारे पास अगर हम मालो इस equation में यह चीज कर दें, मतलब हम पहले सबसे पहले क्या करेंगे, हम अपने mid की value निकालेंगे, तो ध्यान से देखना हमें जो यह 10 की power 18 यह k की value given है, है न, this is k, तो k की value जो है, maximum अगर इतनी जा सकती है, तो हमारे पास जो equation है, उसमें power कितनी है, t cube, है न, तो हमें अगर t की value निकालनी है, तो यह t cube, मतलब यह देखना, t cube जो है, वो जा रहा है, वो 10 raise to power 18 तक जा रहा है, तो t कहा तक जाएगा, तो t तो 10 raise to power 6 तक ही जाएगा न, समझार यह बात, तो हमारे पास यह 10 raise to power 6 है, यह हमारी t की क्या हो गई, highest value हो गई, है न, तो यह हमारी high value हो गई, और जो हमारी low है, वो 1 हो गई, समझार यह बात, है न, तो हमारे पास यह वाली high हो गई, और जो low है, एक मिनिट, हाँ, जो low है, वो 1 हो तो हमारे पास ये low और ये high तो हमें बस इसी range में क्या करना है ये sorted range है मतलब वही 1,2,3,4 से लेके 10 raised to power 6 तक और इसमें हम mid calculate करेंगे और mid क्या है हमारा mid यही है t की value फिर हम इस से ये equation की value calculate करेंगे फिर हम इसको calculate करने के बाद देखेंगे कि क्या ये value जो है ये चाहिए थी कि अगर हमारे पास ये जो value है ये छोटी है उसके बराबर बन रही है तो हमारे पास उसको maximum मतलब time कितना ले सकता है वो हमें ये बताना था है ना ये बात समझा रही है मतलब इस T की maximum value कितनी हो सकती है कि वो हमेशा के से चोटी जाए तो हम क्या करेंगे इस केस में low की value को बढ़ा देंगे low mid plus one क्योंकि हमें इसमें maximum चाहिए ठीक है समझा रही बात और अगर है ना क्या हुआ कुछ doubt है क्या तो फिर अगर हमारी ये जो value है ये equation की solve करने का अगरे बड़ी आती है केसे तो हम अपने high की value को छोटा कर देंगे ठीक है ये mid minus one कर देंगे बस इतना ही करना है हमें इसमें ये बात समझा रही है तो बस यह हमारी अप्रोच है हमें calculations करनी है इसमें में अभी एक बार code पर आ जो ba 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 आगे अभी देखना हमें सबसे पहले test case input लिया उसके आद हमने ABCD की value लिए फिर हमने वो value लिए जो हमें मतलब maximum जहां तक बनाना है यह K की value है वैल ठीक है उसके आद हमने lower को assign किया 1 और upper को assign किया 10 raised to power 6 ठीक है फिर हम binary search लगाएंगे इस lower और upper value में ठीक है मतलब k की value कर숙़ करने के लिए फिर एक बार binary search वाले function में देखना हमने क्या किया है हमने binary search में क्या किया हमारे पास न यह जो लेफ्ट और रइड है هमारी lower और higher value ठीक है हमने lower high में binary search लगाया हमने mid को calculate किया और फिर हमने check कि किया हमारे पास यह Moane पास उस k की value से बड़ा बन रहा है सबसे पहले तो हमने calculate कि हमारे पास यह जो mid की value है यह equation में क्या answer देगी तो यह full function से हमने calculate कि हमारे पास यह equation की answer आएगा यह क्या बनेगा तो यह हमने वही किया जो अभी मैं बता रहा था कि AQ plus B square और plus CT plus D है ना हमने इसको calculate किया यह जो ULL है यह वही है हमारे पास क्योंकि जो हमारी T की value है वो 10S to power 6 तक जा सकती है और उसका भी हम एक product करना है तो इसलिए हमने आपे long long ले लिया है ठीक है यह बात समझा रही है हमने क्यों लिया है और वो भी केवल इस ही में लिया हमने इस equation को calculate किया और फिर हमने compare किया इस function में अब नीचे आजाओ उसी में यह जो हमारा binary search था फिर हमने ना इस function को निकालने के बाद इस temporary value को compare किया कि क्या हमारी यह जो value है यह मतलब सबसे पहले तो नीचे वाली condition में देखो यह 35 condition में देखना फर्स्ट इफ condition में कि हमारी अगर यह value टैंप वाली अगर यह चोटी यह उससे बराबर बन रही है तो यह हमारा possible answer हो सकता है या तो यह दोनों बन जाए मतलब एक तो अगर यह चोटी और बराबर बन रही है है ना तो यह possible answer हो सकता है लेकिन ऐसा भी तो के बाद यह जो फू फंक्शन है ना ABCD और मिड़ प्लस फिर मैंने मिड़ प्लस ओन में भी उसी में calculate कि एक तो ऐसा होना चाहिए कि यह जो हमारी टैंप की value आई यह मिड़ वाली एक तो यह चोटी होनी चाहिए और जो मिड़ प्लस वन अगर हम calculate करें ना तो हमारी value से मतलब के की value से बड़ी होनी चाहिए अगर यह दोनों condition satisfy करती है तब ही वह हमारा क्या होगा वह हमारा maximum possible answer होगा टी का जो की value से छोटा है समझा रही है बात और यह जो मिड़ मिड़ बराबर मतलब अगर चकी है ना राइट से यह वह वाली condition है कि अगर हम ऐसा भी तो कर सकते है कि हमारे पास हमने मिड़ प्लस वन calculate किया है है ना लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि हमारी जो highest value है जो हमारी टी की पार सिख सक जा रही है क्या हो मतलब अगर वही हमारा answer हो है ना तो उसकेस में तो हमारा मिड़ प्लस वन तो हम calculating नहीं कर पाएंगे समझ रहा मेरी बात है ना तो highest value अगर हमारा answer हो सकती है तो उस case में मिड़ प्लस वन का तो वह फाइदा नहीं है तो उस case में हैना और ये कंडीशन है कि Ha aula पास जो मेड वो से चूटा है समझ रहे हो मरी बात है हाना तो बस हमें यही करना है कि हमारे पास अगर जो कंडीशन ट्रू होच है कि मतलब में भी किसातिसफाइख ररा और मिड़ प्लस वन भी इसेज़ाी कर तो अगर इस कोड़ में करना था और फिर लास्ट में निकाल के और हमने आउट्पूट कर दिया उस वेल्यू को ठीक है तो अगर इस कोड़ में कोई डाउट है तो पूछ लो यह दो हमने मतलब यहां पर अगर हम इस कोड़ को है तो यह यह सारी हमारी इंपूट है और यहीं हमारा आउट्पूट है जो हमें कोशन में गिवन था है ठीक है ना